तो दोस्तों यह sized जो ग्राउंड है बहुत ही बढ़ा है शकाल जुला का चार्जश है वही 50 रुपी एगे दोस्तोव पजगरी बजार का थ्रास का दूर गापंडाल दोस्तो यह का दूर में गया घृतर पुजा समीथी मैं पहुंच चुका हूँ कत्राज गड़ का भी हूँ जी एन एम कॉलेज में और आप लोग को कोशित करूंगा पूरा कबरेज देने का कत्राज एरिया का पूरा पंडाल का तो दोस्तों चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और दिखलाते हैं कत्राज गड़ के सभी पं समीति और यह जो पंडाल बना हुआ है वो नेपाल का जो जानकी मंदिर है उस ठीम पे पंडाल बना हुआ है जो कि पहुंच बड़ा भई मेरे केमरा में भी नहीं आ पा रहा है तो चलिए चलते हैं और देखलाते हैं आपको अंदर माता का दर्शन करवाते हैं हम लोग जा रहे हैं पंडाल के अंदर में कुछ अंदर जाते ही ऐसा है अभीड तो बहुत हो गई है क्योंकि आज है अस्टमी और वीडियो मिलेगी आपको नौमी को जलिए आपको मैं पंडाल के अंदर का सिन्ध दिखलाता हूं कुछ इस टाइप का है पंडाल के अंदर में जो मूर्ती बैची हुई है वो के दार नाथ के ठीम पे है मंदिर का तो आप लोग को दिखलाता हूं आप लोग भी धर्शन किजिए और दोस्तों माता रानी का दर्शन करने के बाद में और पंडाल देखने के बाद आप लोग को दिखलाता हूं मैं मेला को कि कैसा है जी एनेम कॉलेज कतरास का अधर आई हुई है दोस्तों कुछ खाने पिने के लिए भी इधर दुपचुप चाटवे गर आई हुई है और उदर आई हुई जूला नाव जूला है वो साइट और साइट है अकाज जूला तो यहां भी आप लोग आ करके मेल तो जी एन्म कॉलेज में आ करके यहां आना ले सकते हैं और इधर दिखलाता हूँ चलिए मैं आपको अकाज जूला को इधर बच्चों लोग के लिए आई हुए बाई कार का जूला इधर जूला है उधर और इधर यहां जूला अकाज जूला का चार्जेज है बाई 50 रूप में तो आप लोग यहां फूल इंजुए कर सकते हैं इधर आ करके देखिए मेला को मैं चारो तरफ से घूम करके दिखलाता हूँ इस टाइप का है भाई मेला और उधर है पंडाल और इधर रखाने पीने की समाने अगया अगया आप लोग तो यह मिलेगा आपको टीला चार इस्थित पंडाल तो जिसरोकी बहुत ही बढ़ियां है भई जा रहे हैं देखने के लिए सजाया गया है बहुत ही बढ़िया देख सकते हैं और यहां क्या बनाया हुआ हुआ है मैं आपको दिख लाओंगा दोस यह जो कि उस थिम पर इसको बनाया गया वहाँ चलिए पंडॉल के नदर और माता का दर्सत करते हैं तो तुल्खा माता ने ऒजार है। रॉफ अन्न mut successfully अन्हें आन। और दोस्तों यहां का तुल्गा माता का जो भी है इस टाइब का आपको भी दर्शन की जिए माता का दोस्तों हम लोग पहुँच गए हैं कतरास के नदी किनारे का पंडाल देखने के लिए तो चलिए आपको भी दिखलाते हैं कतरास के नदी किनारे का पंडाल जोस्तो है कत्रास के नदी किनारे का पंडाल जो कि बहुत ही बढ़िया बना हुआ है यहां संकर जी का प्रतिमा बनी हुई है चलिए चलते हैं मूर्थी के और दर्सन करते हैं माता का भी तो आप लोग भी दर्सन कीजिए माता का जाय माता दी और देखिए कुछ इस टाइप का बना हुआ है वही पंडाल यहां का तो चलिए और आगे को मैं दिखलाता हूँ आपको जा करके दोस्तो मैं पहुच गए हूँ कतरास का पचगड़ी बजार और वहां दिखलाओंगा आपको पचगड़ी बजार का दुर्गा पंडाल को तो चलिए देखते हैं पचगड़ी बजार के दुर्गा पंडाल को जो की बहुत ही बढ़ियां भी बना हुआ है तो चलिए चलते अंदर की तरफ और बहुत ही खुबसूरत गंगा का घाच का यह सीन दिखाया गया है जो कि बहुत ही जबर्दस लग रहा है आप लोगी दर्शन कीजिए माता जी का जय माता दी पचगड़ी बजार में कुछ जूले विगरा लगे हुए यहां आरीश टाइप का है भाई तो चलिए देखते हैं और आगे पंडाल कतरास का दोस्तों है कतरास रेलिवे स्टेशन साइट का पंडाल और कुछ इस टाइप का बना हुआ चलिए चलते हैं और माता का दर्शन करते हैं आप लोग भी दर्शन कीजिए माता का जय मादादी और इस टाइप का हवाई रेलिव इंस्टिउट का पंडाल जो कि रेलवे इंस्टिउट ग्राउंड में बना हुआ है और बहुत ही बड़ा है भई यह पंडाल गेमरा भी मेरा नहीं आपा रहा है और यह है बना हुआ है कौन थिम पे है दिजनी ग्रांडेस प्लासेस इन फ्लोरीडा यूएसे का उस थिम पे पंजाल बना हुआ है और चलिए चलते हैं अंदर जा करके देखते हैं कि और कैसा है अंदर और माता के भी दर्सन करवाते हैं आपको अंदर के मूरती सबको फलाच बाल आ रहा है उसमें देखिए वो ट्रक वेगर है पार हो रही है नाव में हैं चल रहा है आदमी सब और बाल आ गई है ऐसा फिम बनाया गया है मूरती अंदर का तो दोस्तों यह रेलवे इंसिट्यूट का जो ग्राउंड है बहुत ही बड़ा है और यहां बहुत सारे जूले आए बहुत बड़ा ग्राउंड है तो चलिए कु और उदर आया हुआ है आकास जूला ऑ बहुत सारी जूले आप और दिक लाता हूं उदर भी है इदर आयए है द्रेगन जूला जिसका दाम है 60 रुपीज और इधर आयए हुए वह यह आपको ब्रेअ को ड्रेकदान जूला इसका भी दाम है 60 तोरा तोरा जूला उस साइड में और इस साइड में भी आई हुई भई बच्चों लोग के लिए जूला जूला है और इधर कार जूला है भई उदर आई हुई महुत का कुवां देख सकते हैं उस साइड में और इस साइड में लागी हुई ए पूरा खाने पिने की समाने दे पूरा चलिए तो मैं चारों तरह आपको घूम करके दिखलाता हूं इस टाइप का भाई यहां का मेला अब तो हम लोग आ गए रानी बजार का पंडाल को देखने के लिए अरसांस इसाथ में मेला भी लगा हुआ है बहुत सारा आपको समाने आई हुए जूले आई हुए है तो चलिए दोनों को साथ मैं आपको दिखलाता हूं रानी बजार को इस साइड में देखिए दोस्तों एक खिलवने वे वेगरा की दुकाने आई हुई है और इदर सब हाई बोर रहे हैं अब तो हाई वल दिए इधर भी आए हुए है खिलवने सब की बहुत सार आप और देखते हैं दोस्तों आई हुई है कत्रास के रानी बजार में अकास जूला और इदर है तोरह तोरह जूला कि इतना प्राइस अना बतलाता हूं इसका और इसका प्राइस है दोस्तों 70 रुपीज इधर भी बहुत सारे जूले है उदर ग्रेगन जूला है और इधर भी आपको दिखलाता हूं यह रहा है आपका ब्रेकडान जूला जिसका प्राइस है 70 रुपीज तो इतना भई उदर नाव जूला भी आई हुई है मैं साइड में है नाव जूला है और कुछ ऐसा लगा भई मेला मैं आपको दिखलाता हूं इस टाइप का देखिए बहुत ही सुन्दर लगा भई जबदस तो यहां सकते आप लोग और दोस्तों मैं आ गया हूं कतरास का आपको दिखलाता हूं अब कौन सा ठीम पे बना हुआ है ए भी आपको बतलाता हूं तो चलिए चलते हैं पंडाल देखने के लिए दोस्तों एक त्राश के राणी बजार में बना हुआ पारलिय मेंट आउंड फंगरी उस ठीम पे पंडाल को बनाया गया है और दिखलाता ह गया है पंडाल के अंदर और मूर्ती बनाई गई वही बहुत ही सुन्दर तो मैं आपको दिखलाता हूं और माता कब दर्सन भी करवाता हूं मैं आपको इस टाइप का बना हुआ वही यहां के मूर्ती बहुत ही सुन्दर जेकोरेट किया गया है कि आप लोगी दर्शन कीजिए माता जी का अर दोस्तों मेला का ना जारा देखिए उपर ते कि आप गॉर झाल से ते एंढा लंट